मृत्यू के समय क्यों व्यक्ति की आवास बंध हो जाती हैं और शरीर छटपटाने लगता है। पहला, मृत्यू के समय जैसे ही यमराज के दूठ व्यक्ति के पास आते हैं और उसके प्राण मिकालते हैं। तो उस दौरान व्यक्ति को सौ बिच्चूओं के डंक मारने जितना दर्ध होता है। साथ ही व्यक्ति का मुँ अंदर से सूखने लगता है और उसकी लार आने लगती है। और वो कुछ भी बोलने में असमर्थ होता है। दूसरा, जब व्यक्ति का अंतिन समय समीप आता है, तो उसके पास यमराज के दो दूट आते हैं। गरुर पुरान के अनुसार, यम दूट देखने में बहुत ही भयानक और बड़े मेत्रों बाले होते हैं। ऐसे यमराज के दूटों को देख, पापी प्राणी भय भी खोकर मलमूत्र त्याक करने लग जाता है। तीसरा, मृत्यू के दौरान व्यक्ति के शरीर से अंगूठे के आकार जितना जीव भाहाकार करते हुए निकलता है। जिसे यमराज के दूट पकड़ लेते हैं। यमराज के दूट उस आत्मा को पकड़ कर यमलोग की यात्रा पर ले जाते हैं।